अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे mung daal की puri जो एकदम हेल्दी और टेस्टी होता है। इसमें कैलोरी बहुत ज़्यादा होता है। तो चलते हैं शुरू करते हैं। एकदम मज़ेदार की रेसिपी है, तो फटाफट से शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पे 1 cup मूंग का दाल भिगो कर रख दिए थे 2 घंटे पहले। तो दाल हमने अच्छे तरीके से धो लिया। तो दाल को, सभी दाल को हम मिक्सी जार में डाल देते हैं और इसी साथ हम 2 inch adrak ka tukda ले लिए हैं, 4 hari mirch ले लिए, तीखा आपके ऊपर है, कम ज़्यादा कर सकते हो, मीडियम तीखा हो। थोड़ी सी पानी डालकर इसे हम बारीक सा पेस्ट बना लेते हैं। तो आप देख सकते हो बारीक सा पेस्ट बन चुका है। तो बाउल में हम डालेंगे 1 से 1.5 cup छाना हुआ आटा, आप मैदा भी ले सकते हो। और इसी के साथ थोड़ी सी kalaunji डालेंगे, थोड़ी सी आधी चम्मच safed til, थोड़ी सी ajwain डालेंगे मसल के, थोड़ी सी हम डालेंगे आधी चम्मच haldi powder, स्वाद अनुसार namak, थोड़ी सी हम डालेंगे sabut jeera। आप kothmir भी डाल सकते हो, मैं नहीं डाल रही हूँ। थोड़ी सी kasuri methi डाल रही हूँ आधी चम्मच। जो दाल पीस कर रखे थे वो भी आटे के अंदर डाल देते हैं। kothmir इसलिए हमने नहीं डाले हैं कि हमारे बच्चे नहीं खाते हैं। जब puri बनाओ तो kothmir निकाल देते हैं, साइड पे कर देते हैं, उन्हें खाने में नहीं अच्छा लगता है, इसलिए हमने नहीं डाले। आप ज़रूर डालें अगर आपके घर में सभी को kothmir पसंद है तो। kothmir से अच्छा फ्लेवर आता है। तो अच्छे से हमने गूंद लिए, थोड़ा हमने मिक्सी जार भी धोकर डाल दिया। अगर पानी की ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा हम डालेंगे, थोड़ा कठिन गूंदेंगे। तो थोड़ी सी हमने पानी हल्का सा डाले थे तो अच्छे से इसे मसल दिए हैं। अब ढक्कन से कवर करके रख देते हैं 10 से 15 मिनट के लिए, थोड़ा सा तेल लगाकर, ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए हमारे आटा, तो puri भी अच्छी बनेगी हमारी। तब ढक्कन से इसे हम कवर कर देते हैं 10 से 15 मिनट के लिए। 10 से 15 मिनट हो गए, हम ढक्कन खोल देते हैं। थोड़ा सा फिर से हम मसल लेते हैं आटे को। ये एकदम हेल्दी और टेस्टी puri होता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है, बच्चे भी शौक से खाते हैं। अगर आप इस puri को इस तरह बनाकर आप चाय के साथ भी खा सकते हो, सब्जी के साथ भी खा सकते हो। तो छोटे-छोटे हम पेड़े बना लेते हैं पहले, ताकि हमें बेलने में जल्दी से हो जाए और आसानी से हमारी puri बनकर तैयार हो जाए। तो छोटे से हमने यहाँ पे पेड़े ले लिए। पेड़े को थोड़ा सा सूखा आटा डालकर इसे हम बेल लेते हैं। आप तेल से भी बेल सकते हो, हल्का सा हमने आटा लगाया और फटाफट से इसे बेल लेते हैं। puri के साइज़ में बेलेंगे, ज़्यादा बड़ा नहीं बेलेंगे, जिस तरह puri बनाया जाता है। तो आप देख सकते हैं छोटा-छोटा हमने puri अच्छे से बना लिए, बहुत मोटा भी नहीं और मीडियम। तो इसी तरह हम सभी puri को बेलकर तैयार कर लेते हैं। एकदम आसान है और एकदम सिंपल और हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। तो अगर आप इस रेसिपी एक बार बनाकर खा लोगे तो हर संडे के सुबह के नाश्ते में आप ज़रूर बनाएंगे, इतना मज़ेदार की रेसिपी। तो तेल इधर हमारा गर्म हो चुका, हमने पहले से गर्म होने के लिए रख दिए थे, तो हमने puri डाल दी। अब देख सकते हैं अच्छे से हमारी puri भी फूल जाती है। बहुत टेस्टी रेसिपी है, एकदम खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो इसी तरह फटाफट से सभी puri को हम तल लेते हैं। आप इसे आलू की सब्जी, किसी भी सब्जी के साथ खा सकते हो, चाय के साथ। मैं इसे चिकन के साथ बनाई हूँ ताकि चिकन में और भी जायकेदार और टेस्टी लगता है ये puri खाने में। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये हेल्दी रेसिपी बहुत से बहुत अच्छी लगेगी। ये रेसिपी अगर एक बार खा लोगे तो खाते रह जाओगे।
अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट करें और चलते फटाफट से सर्व कर लेते हैं। हमारी पूड़ी तैयार हो गई है। तो यहाँ पे हमने चिकन मसाला बनाया है और इसके साथ पूरी बनाए है। अगर आपको सब्ज़ी पसंद है तो आप सब्ज़ी भी बना सकते हैं। एकदम मज़ेदार और टेस्टी रेसिपी है।
अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट करें, दूसरों तक पहुंचाएं। संडे स्पेशल आप ये रेसिपी ज़रूर बनाएं और मेहमानों तक भी शेयर कर सकते हैं। ये रेसिपी बहुत मज़ेदार रेसिपी है।